हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो मोस्ट वेलकम अपने इस वीएनआर फैमिली में। मैं प्रहलाद सिंह लेके आया हूं आज आपके लिए B S C second year के थर्ड पेपर का जूलॉजी का सिलेबस। तो चलिए आइए, हम लोग सिलेबस सीरीज डील कर रहे हैं, तो बाकी जितने भी सिलेबस मेरे हैं first year, second year, third year के जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री, सबको मैं धीरे धीरे अपलोड कर दूंगा। आपको सिलेबस आप रख लो, स्क्रीनशॉट कर लो, वीडियो को सेव कर लो, दोबारा देख लेना, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। नया प्लेलिस्ट आपको बनाने वाले हैं हम लोग, ताकि आपको कोर्सेस में इजी पड़े। वो पेपर के नाम से होगा कि जैसे हमारा आज का पेपर यदि Physiology है तो Physiology के नाम से वो आपका पूरा आपका कह सकते हो कि प्लेलिस्ट दिख जाएगा, उसके अंदर ही सारे के सारे वीडियो, बाकी जो कंटेंट है वो आपको अब मिल जाएंगे। ठीक, तो बाकी आप पीछे वीडियो देख रहे हैं, पीछे वीडियो देखे होंगे तो आपको बताने की जरूरत नहीं है। यहाँ मेरा एक यूट्यूब चैनल है, आप इस यहाँ पे वीडियो देख रहे हैं, एंड मेरा ये एप्लीकेशन स्टोर है जहाँ से मेरे कोर्सेस आपके पास पहुँचते हैं, एंड मेरा ये अप्ली कह सकते हो वेब ब्राउज लिंक है जहां से हम लोग बाकी मटेरियल को शेयर करते हैं। तो यहाँ अभी ये पूरा डिजाइन हो रहा है, कुछ दिनों में आपको ओपन हो जाएगा। लिंक दे दे रहा हूं, आप खोल के उसको चेकआउट कर सकते हो कि कैसे भी बन रहा है। ठीक, बाकी काम आप देखते रहिएगा। सब्सक्राइब यदि पहली बार आए हो तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाना, ताकि आपको कंटेंट देखने हैं। तो मैं बा बोल रहा हूं कंटेंट का भरमार है, कंटेंट हम लोग वापस पूरी फैकल्टी के साथ आ गए हैं। मैं लोग पूरी पूरी स्टूडियो को डिजाइन किए हम लोग काफ़ी दिनों में। पहले तो हेल्थ सही नहीं था, फिर पेपर आने लगा हमारा एमएससी का, उसके बाद हम लोग तैयार हुए, तो फिर हुआ कि अब बच्चों को प्रमोट होगा, कोरोना चल रहा था पीरियड, तो कोरोना पीरियड में या कोविड पीरियड में हम कहे तो क्लासेस उतने रन नहीं कर रहे थे। बट अब जब प्रमोशन की बात आ गई तो मैंने कहा कि अब तो सही टाइम है, अब हम लोग आपके साथ जुड़ सके और आप भी मेरा सहयोग करिए। सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, बजाइए उसको, दबाइए और बेल आइकन घंटा जोर से बजाइए ऑल नोटिफिकेशन पे, ताकि मैं आपको नोटिफिकेशन दे सकूं। बात करते हैं आज B S C second year के जूलॉजी के सेकेंड पेपर की। ये जो हमारा सेकेंड पेपर आपको दिख रहा होगा, Physiology and Biochemistry. Biochemistry मैं इसलिए बोल पढ़ाता हूं ढंग से क्योंकि हम लोग भैया बायो से एमएससी वाले बीएससी वाले बंदे हैं, तो पढ़ाने का मन भी थोड़ा सा अच्छा करता है। बायो में तो फिर चलता ही है, ऐसी कोई बात नहीं है। चलो देख लीजिए इसको, देखो B S C second year है, ये कहाँ का सिलेबस है, ये यूजीसी सिलेबस है। ऐसा नहीं कि हम अपने घर से दे रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी डेवलप किसी यूनिवर्सिटी का डेवलपिंग पार्ट का नहीं है, ये पूरे इंडिया के जो यूजीसी कंसीडर करता है अलग अलग यूनिवर्सिटी के लिए, वो वाला सिलेबस है। ठीक, तो इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। वेरियस इंडियन यूनिवर्सिटी की बात कर रहा है, ऐसा नहीं कि हम महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ की बात कर रहे हैं, हम लखनऊ की बात कर रहे हैं, हम डीडीयू की बात कर रहे हैं, हम इलाहाबाद की बात कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब जगह काम देगा। ओके, ये कह सकते हो कि आइडियल है। उसके बाद फैकल्टी की बात करेंगे तो आप जान रहे हैं कि मैं पिछले चार साल से ऑफलाइन, पिछले दो साल से ऑनलाइन स्टोर पे आपके साथ काम कर रहा हूं। हाँ, हेल्थ ठीक ना होने से, स्टूडियो ठीक ना होने से बार बार क्लासेस डिस्टर्ब हुए, बट ऐसा होने वाला नहीं है। हम लोग पूरी कोचिंग को कह सकते हो रजिस्टर्ड करके आपके साथ जुड़ रहे हैं, तो मतलब लाइफ टाइम ही टीचिंग करना है, तो आपके साथ बना रहूंगा लंबे समय तक। आप सब तक पोस्टेड नहीं हो जाते, आप जब तक सही टाइम टाइम तक खड़े नहीं जाते। यदि साइंस से पढ़ते हो तो मैं आपके साथ बीएससी में रहूँगा, नेट में रहूँगा, यूपीएससी में रहूँगा, एमएससी में रहूँगा, ठीक, टीजीटी पीजीटी रहेगा, सब में मिलूँगा। दो सालों के बाद हमारा पूरा पूरा कह सकते हो कि एंट्रेंस एग्जाम, बाकी जो जॉब वाले एग्जाम्स हैं उनके लिए भी कंटेंट मिलने चालू हो जाएँगे। पहले हम बेसिक क्राइटेरिया कवर कर ले, उसके बाद देखो अब बात करते हैं यूनिट की। तो यहाँ पे चार छोटे छोटे यूनिट होंगे। नंबर फर्स्ट हमारे पास यूनिट होगा, ये यूनिट अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग हो सकता है, लेकिन ज्यादा नहीं, थोड़ा बहुत, लेकिन मटेरियल वही होगा, ठीक। अब देखो यहाँ पे हमको पढ़ना क्या है, डाइजेशन पढ़ना है, रिस्पायरेशन पढ़ना है, ब्लड पढ़ना है, सर्कुलेशन पढ़ना है। चार टॉपिक को पढ़ना है। इन चारों को मिला के हमारा जो क्वेश्चन बनता है वो बनता है दस नंबर का या बारह नंबर का। उसके बाद यूनिट टू में आते हैं। यूनिट टू हमारे पास क्या है, यूनिट टू हमारे पास एक्सक्रीशन पढ़ना है, आस्मो रेगुलेशन, न्यूरल ट्रांसमिशन, उसके बाद मसल्स। चार टॉपिक यहां भी हमको डील करना होगा। इन चारों को मिला के भी हमको कितना पढ़ना होता है स्टूडेंट, दस से पंद्रह नंबर। उसके बाद हमारा आता है क्या, यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड हमारे पास आता है जिसको हम क्या बोलते हैं, एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ने हैं और यहाँ पे थर्मो रेगुलेशन की बात करना है, ठीक। तो यहाँ पे टू टाइप्स आते हैं। यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है वो दस नंबर का बनता है। कितना बनता है, दस नंबर का बनता है। वही बात करेंगे यूनिट फोर की। यूनिट फोर हमारे पास आता है carbohydrate, lipid, proteins and enzyme. ये चार टॉपिक्स होते हैं, चार चैप्टर्स कह सकते हैं, ठीक। इनसे ढेर सारे वीडियो मिलेंगे आपको। ये जो आता है ये आता है पंद्रह नंबर का। आप कह सकते हो कि ये जो क्वेश्चंस होंगे वो आपके पंद्रह नंबर के ही होंगे, ठीक। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन यहां से आ जाएगा, तो आप इसको स्क्रीनशॉट कर सकते हो, काफी मटेरियल आपको मिल जाएगा बाद में। अब चलते हैं यूनिट वाइज देख लेते हैं। उससे पहले हम क्लासेस के सिनेरियो की बात करते हैं कि हमारे एप्लीकेशंस के अंदर आपको क्लासेस कैसे मिलते हैं, ठीक। हम लोग इस पेपर के लिए पूरा पूरा आपको फोर हंड्रेड रुपए चार्ज करते हैं। कितना करते हैं स्टूडेंट, फोर हंड्रेड रुपए चार्ज करते हैं एक साल का, ठीक। ध्यान देना, एक साल में हम लोग यहाँ पे देखा जाए तो कम से कम आपको देखें रिकॉर्डेड जो मेरे क्लास होते हैं वो आपको 100 प्लस रिकॉर्डेड क्लास मिल जाएंगे। कितने मिलेंगे, 100 प्लस रिकॉर्डेड क्लास मिलेंगे। जितने रिकॉर्डेड क्लास होते हैं उसके उतने नोट्स होते हैं, ये चीज ध्यान देना, ठीक। अब उसके बाद आपको डाउट सेशन मिलेगा हर चैप्टर के बाद एक आपको डाउट क्लास, मतलब 15 से 20 डाउट क्लास आपको मिल जाएगा। किसके द्वारा, जूम के द्वारा। ऐसा नहीं है कि हम लोग जूम पे केवल आ, आपको फिगर आउट कर देंगे आपका काम हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम लोग फेस टू फेस आपका क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते हैं। ऐसे ऐसे भी पढ़ाने के बाद सही से आप वीडियो देख ले तो आपका कोई क्वेश्चन बनता नहीं है, बट यदि बनता है तो हम सब आपके साथ हैं। आगे बात करते हैं यहाँ पे, ठीक। ये जूम क्लास का जो भी सेशन होगा वो संडे को होगा, ये चीज ध्यान देना। उसके बाद लाइव लाइव क्लासेस में क्या होंगे, हम लोग करेंगे एमसीक्यू। एमसीक्यू भविष्य के लिए बड़ा चिंतामय विषय है, बीएससी के एमसीक्यू मिलते नहीं है, बट हम लोग काफी ज्यादा कह सकते हो इकट्ठा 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 करके रखे हुए हैं एमसीक्यू, ताकि आपको सिलेबस दे सकूं, क्योंकि आने वाले समय मेरी बुक पब्लिश होगी। अभी क्लास टेंथ नाइन्थ की हुई है, अभी क्लास टेंथ नाइन्थ की है, यदि मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा आने वाले वीडियो के अंतर्गत, जब क्लासेस होंगे तो उसका आपको पूरा पोस्टरिंग दिख जाएगा। वैसे आप हमारे Facebook Page पे जाओगे तो आपको वहाँ पे दिख जाएगा। हमने कम्युनिटी में अभी डाला था पोस्ट, तो वहाँ पे हमारा बुक दिख जाएगा। यदि आपके घर छोटे बच्चे हैं तो मेरा बुक आपको उनसे कंसिडर करिए, ताकि वो जो मटेरियल है वो पूरा कह सकते हो कि निचोड़ करके दिया गया है, वो ओलंपियाड जैसे मटेरियल को उसमें डाला गया है। ठीक, ज़्यादा रेट नहीं है उसका, सात सौ रुपये प्राइस है। अभी शायद डिस्काउंट चल रहा होगा तो चल रहा होगा, आप देख लीजिएगा। ठीक, तो एकदम साइंस का तीनों पार्ट, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों को मिला के एक बुक बनाई गई है, शानदार, जानदार, जबरदस्त। ठीक, अब चलते हैं हम लोग बात करते हैं एग्जाम नोट की। तो एग्जाम नोट के अंतर्गत आपको प्रहलाद स्पेशल मिल जाएगा थर्टी से फिफ्टी क्लास, इसके क्वेश्चन आंसर, इसके नोट्स सब आपको बाकायदे हम लोग देंगे। उसके बाद आगे देखें तो यहां पे आपको दिखेगा इंपॉर्टेंट टॉप ट्वेंटी, ये आपको फ्री मिलता है। ठीक, ये हमारे यूट्यूब चैनल पे मिलता है एंड हमारे एप्लीकेशंस के अंदर भी मिलता है। ठीक, अब बात करते हैं अगले सेशंस की। अगले सेशन की बात करें तो अब आ जाता है हमारा यूनिट फर्स्ट। यूनिट फर्स्ट में आप घबराइएगा नहीं, धीरे धीरे देखिएगा क्या क्या मटेरियल है। यहां देखो चार पार्ट है, पहले बात कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट हमारे पास है डाइजेशन, दूसरा है रिस्पायरेशन, तीसरा है ब्लड और चौथा है सर्कुलेशन। ये चार पार्ट मिला के उन्होंने फर्स्ट बनाते हैं। अब देखा जाए तो पच्चीस तो यहाँ पे हमारे टॉपिक हैं, कितने हैं पच्चीस तो हमारे हेडिंग्स मोटे मोटे वाले हैं। ठीक, अब इनके अंदर कितने हेडिंग्स होंगे, कितने क्लासेस होंगे, वो हमारा कंफर्म नहीं है, वो तो वीडियो बनाने के समय ही पता चलेगा कि कितने बड़े वीडियो जा रहे हैं, क्योंकि मटेरियल भरा जाएगा तो वीडियो लॉन्ग हो सकते हैं। देखो मेरे वीडियो लॉन्ग होंगे, मैं पहले बता दे रहा हूं। आप यदि क्लास से जैसे क्लास में पढ़ते हो चालीस मिनट तीस मिनट वैसे मेरे वीडियो मिलेंगे। ठीक, तो अब हम लोग क्या करते हैं, टॉपिक वाइज वीडियो बनाते हैं, तो डिटेल करने की कोशिश करते हैं, एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, ताकि आप तक मटेरियल सही तरीके से पहुंच पाए। ऐसा नहीं आए टॉपिक स्टार्ट किया, फिगर को दो बार समझाया और निकल लिया यहां से, ऐसा कुछ भी नहीं है। पीपीटी के द्वारा पढ़ाया जाएगा, आपको फिगर, नोट्स, बाकी डिटेल सब कुछ मिल जाएगा। हाँ, कुछ बच्चे बोल रहे थे यूट्यूब पे, यूट्यूब पे मेरा जो है वो फोर्टी परसेंट कोर्सेस मिलते हैं फ्री। ठीक, अभी आपको अच्छा लगता है तो मेरा कोर्स ज्वाइन करिए, अन्यथा मत करिए। आपका पैसा बहुत कीमती है, हम जानते हैं पैसा कैसे मिलता है। पैसा हम लोग भी जो चार्ज करते हैं, यदि चार सौ आपसे चार्ज किया जा रहा है तो चार सौ पे शायद हमारी टीम को, मतलब टीम के बाद पूरी डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद शायद हम लोग, हमको खासकर थर्टी से थर्टी फाइव या फिफ्टी रुपए बचता है एक बच्चे से। बताओ कितने बच्चे होंगे, आप जोड़ के बता देना, सौ दो सौ बच्चे होंगे या पाँच सौ बच्चे होंगे, तो उतना बचता है। और इतना बड़ा सिस्टम हम लोग जब अपग्रेड कर रहे थे तो काफ़ी चार्ज लग गया। अभी हम लोग का कोई इनकम नहीं, हम लोग अभी और कह सकते हो कि एमएससी से पास आउट है, तो एमएससी पास आउट बच्चे के पास कहाँ से इनकम आएगा। तो व्यवस्था करके आपके लिए पूरा सिस्टम लगाया गया है कि आपको बेस्ट मटेरियल मिले। थोड़ा सा आप हेल्प करिए और हम लोग चार चांद लगाएंगे। अभी लाइव सेशंस के लिए नेटवर्क की बात हो रही थी, तो अब लोग हम लोग पर्सनल अपना नेटवर्क लेंगे, तो पर्सनल नेटवर्क में काफ़ी ज़्यादा टिटिम्मा है क्योंकि हम लोग गाँव में रहते हैं। ठीक, यहाँ पे पर्सनल नेटवर्क मिलता नहीं है। अब देखो हम बात करते हैं यहाँ पे नंबर फर्स्ट। यहाँ पे नंबर फर्स्ट हमको क्या करना है, यहाँ पे mode of nutrition, number two फीडिंग मैकेनिज्म खाते कैसे हैं, डाइजेशन यानी पचेगा कैसे, एब्जॉर्प्शन अवशोषण कैसे होगा, उसके बाद मेटाबॉलिज्म। ठीक, ये पांच टाइप हमको देखना है किसमें, डाइजेशन के अंतर्गत। छठे से हमको बात करना है यहां से मोड ऑफ रिस्पायरेशन, सांस कैसे लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे रिस्पायरेटरी मूवमेंट की मूवमेंट की बात करना है, उसके बाद यहाँ पे वेंटिलेशन की बात करना है, ठीक, सबको बताऊंगा डिटेल क्या होता है। उसके बाद हमको नंबर नाइन में हमको देखना है process of gaseous exchange, carbon dioxide oxygen कैसे एक्सचेंज होंगे एल्वेलाई से, उसको भी डिटेल करना होगा। एंड उसके बाद हमको पढ़ना होगा रिस्पायरेटरी पिगमेंट, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्या है, रिस्पायरेटरी पिगमेंट, हमको ध्यान देना होगा, ये चीज आपको याद रहे। ठीक, तो रिस्पायरेटरी पिगमेंट भी हमको क्लियर करना होगा। उसके बाद यहाँ पे रिस्पायरेटरी क्वांटिटी की बात करना होगा, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरक्यू की बात करना होगा, आपने देखा होगा। उसके बाद हम लोग लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे, यहाँ पे हमारे पास क्या है, टिश्यू रिस्पायरेशन, यानी जो सेल रिस्पायरेशन होता है सबसे लास्ट वाला पार्ट, वो कैसे होता है, उसका मैकेनिज्म कैसे होता है, सबको डिटेल किया जाएगा। ये वाला पार्ट इतना बनता है सिक्स से ट्वेल्व तक, वो हमारा आता है रिस्पायरेशन के अंतर्गत। अब बात करते हैं हम किसकी, हम बात करते हैं ब्लड की। ब्लड में क्या आ जाएगा, सबसे पहले हमको ब्लड पढ़ना है और उसका कंपोजिशन पढ़ना है, केमिकल कंपोजिशन की बात कर रहा हूं, ठीक। उसके बाद आरबीसी को डिटेल करना है, उसके बाद हीमोग्लोबिन देखने हैं, हीमोग्लोबिन के बाद हमको ल्यूकोसाइट की बात करनी है, ब्लड प्लेटलेट्स की बात करनी है, किसकी बात करनी है, ब्लड प्लेटलेट्स की बात करनी है। जब ब्लड प्लेटलेट्स हमारा क्लियर हो जाएगा, प्लाज्मा को देख लेंगे, प्लाज्मा के बाद हम लोग देखेंगे ब्लड क्लॉटिंग यानी ब्लड जमता कैसे है। उसके बाद हम लोग ब्लड वॉल्यूम की बात करेंगे कि हमारे बॉडी में अलग-अलग प्लेस पे ब्लड का वॉल्यूम क्या होता है, कैसे सबको हम लोग डिफाइन करते हैं, उसको भी ड्रिल किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हम लोग ब्लड ट्रांसफ्यूजन की बात करेंगे, ठीक। ब्लड ट्रांसफ्यूजन के बाद हम लोग अगले सेशन से में चलेंगे, यदि सही से देखा जाए तो यहां से हम लोग क्लियर करें, ठीक। अगला हमारा है ब्लड वैस्कुलर सिस्टम, यानी हार्ट कैसा है, आर्टरी कैसी है, वेन्स कैसा है, सबको डिटेल किया जाएगा। उसके बाद हमारा आ जाता है सर्कुलेशन। सर्कुलेशन में हमारा आ जाएगा, यहां से कह सकते हो कि सर्कुलेशन स्टार्ट हो रहा है, क्या यहां से सर्कुलेशन ही स्टार्ट हो रहा है, इस चीज को ध्यान देना, कहां से, यहां से, ठीक। तो यहां से सर्कुलेशन स्टार्ट होगा, सर्कुलेशन आ जाएगा। फिर उसके बाद हमको सर्कुलेशन के अंतर्गत हमको प्यारा सा अपना हार्ट पढ़ना है, ये दिल विल प्यार व्यार, ठीक, तो उसी के अंतर्गत इसको देखना होगा। उसके बाद अगले पॉइंट चौबीस हमको क्या देखना है, the heart beat, यानी हार्ट बीट कैसे होता है उसके बारे में बात करना होगा। हार्ट बीट जैसे हमारा निकलेगा उसके बाद हम लोग कार्डियक साइकिल की बात करेंगे। आखिरकार कार्डियक साइकिल कितना इंपॉर्टेंट है, आपने देखा होगा जब कोई बीमार होता है, हॉस्पिटल में जाता है तो यूं यूं करके लाइन जाती है ना, ऐसे करके ऐसे ऐसे लाइन जाती है बड़ी सी, ठीक। अभी देखो एक चलन चला है, काफी बच्चे अपने इस पे टैटू बनवा दे रहे हैं इसी का, हार्ट बीट का। तो यहां से हम हार्ट बीट देखेंगे, ठीक, यही आपको कार्डियक साइकिल के अंतर्गत पढ़ाया जाएगा, ठीक। अब बात करते हैं अगले पॉइंट्स की। अगला हमारा यूनिट टू है।
यूनिट टू। देखो ये किसी कोर्स के अंतर्गत मिल रहा है, मेरे मेरे कोर्स के अंतर्गत मिलता है, बाकी कहीं नहीं मिलेगा, ना ही सिलेबस में दिखाया जाएगा, ना ही किसी यूनिवर्सिटी के सिलेबस, किसी टीचर से पूछ लो, इतना पॉइंट वो भी नहीं बताता, लेकिन क्वेश्चन आएगा, ये चीज ध्यान देना, ठीक। आगे देखो हमको क्या पढ़ना है, यहाँ पे एक्सक्रीशन देखने हैं, आस्मो रेगुलेशन देखना है, न्यूरल ट्रांसमिशन देखना है, मसल्स देखना है, चार टॉपिक यहाँ भी डील करना है, बीस टॉपिक यहाँ भी है, ठीक। अब देखो सबसे पहले हम लोग बात करें यहाँ पे, ठीक, बाई प्रोडक्ट ऑफ, ठीक, क्या है बाई प्रोडक्ट ऑफ एक्सक्रीशंस की बात करें तो बाई प्रोडक्ट ऑफ एक्सक्रीशंस को देखने हैं कि एक्सक्रीशंस के बेस्ट मटेरियल क्या क्या है। उसके बाद chemical nature of nitrogenous product जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, यानी नाइट्रोजन से बनने वाले जो प्रोडक्ट हैं वो कैसे हैं, ठीक। उसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पे एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स की बात करेंगे किसमें, एनिमल्स के अंतर्गत। उसके बाद नंबर फोर में Physiology ऑफ किडनी, मतलब कुल मिला के किडनी को भी डील करना होगा। उसके बाद मेटाबॉलिज्म ऑफ नाइट्रोजन, नाइट्रोजन काम कैसे करता है हमारे बॉडी में उसको ध्यान देना होगा। इंट्रोडक्शन ऑफ, देखो ये टॉपिक खत्म, क्या ये आपका ये वाला टॉपिक क्लियर हो गया। अब बात करना है हमको आस्मो रेगुलेशन के अंतर्गत। आस्मो रेगुलेशन में क्या देखना है, सबसे पहले आस्मो रेगुलेशन हमको डील करना होगा, उसमें देखना होगा इंट्रोडक्शन ऑफ आस्मो रेगुलेशन। उसके बाद यहाँ सेलुलर परमेबिलिटी, ठीक, इसको भी डील करना होगा, ठीक, सेल के बारे में डिटेल पढ़ाया जाता है। उसके बाद एक्टिव ट्रांसपोर्ट, पैसिव ट्रांसपोर्ट इसी में आएगा, ठीक। उसके बाद osmoregulation in animal, osmoregulation in animal का मतलब कि एनिमल के अंतर्गत आस्मो रेगुलेशन कैसे होता है उसको भी डिटेल किया जाएगा। उसके बाद हाइपो ऑस्मोटिक रेगुलेशन क्या है, यहाँ पे हाइपो ऑस्मोटिक रेगुलेशन, हम लोग हाइपो पढ़ेंगे, ठीक, हाइपर पढ़ेंगे, आइसो पढ़ेंगे, तीनों को पढ़ाऊंगा, लेकिन क्वेश्चन ज्यादा बनता है हाइपो, ठीक से। आगे बात करते हैं, ये हमारा हुआ आस्मो रेगुलेशन में। अब बात करते हैं हम लोग न्यूरल की, ठीक। न्यूरल में अगला पार्ट हमारे पास आ जाएगा क्या, यहां से देखें तो हमारे पास न्यूरल आ जाएगा, ठीक। ये हमारा आ, इस वाले पार्ट में देखो मैं अलग अलग कलर से कर रहा हूं इसलिए कि आप ध्यान दीजिएगा उसको, ठीक। अगले पार्ट हमारे पास आता है किसका, यहाँ पे न्यूरॉन्स की। न्यूरॉन्स क्या है, पोलर है, बाईपोलर है, मल्टीपोलर है, ठीक, सबकी बात, ठीक। उसके बाद हमको क्या पढ़ना है, यहाँ पे प्रोपोजेशन की बात करना है ऑफ न्यूरल इम्पुल्स। ये जो हमारे न्यूरल इम्पुल्स होते हैं उनका प्रोपोगेशन कैसे होता है उनकी भी बात कर देंगे, ठीक। उसके बाद हमको सिनेप्स के बारे में बात करना है कि सिनेप्स का सिनेप्टिक ट्रांसमिशन कैसे होता है। ये जो सिनेप्टिक घुंडियां होती हैं उनसे मटेरियल इधर से आ रहा है, इधर से जा रहा है, तो जा कैसे रहा है उसके बारे में डील करना होगा, ठीक। उसके बाद हमको क्या देखना है, यहाँ पे सेंस ऑर्गन करना होगा। क्या करना होगा, सेंस ऑर्गन कौन कौन से हैं, ठीक। सेंस ऑर्गन कैसे बिहेव करते हैं, मैकेनिकल स्टिमुली क्या होते हैं एंड यहाँ पे कीमो रिसेप्टर क्या होते हैं, केमिकल्स को एब्जॉर्ब कौन कौन से हमारे बॉडी में, जैसे हमारे आइस हैं तो यहाँ पे कीमो रिसेप्टर है, यानी कौन कौन से मैकेनिज्म को रिसीव कर रहा है उसकी बात करेंगे। उसके बाद यहाँ पे रेडिएंट स्टिमुलाई की बात कर रहा है, उसको भी डील किया जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अगले पॉइंट में हम लोग आते हैं जिसका नाम है मसल्स। मसल्स को बिना मसल्स का कुछ होने वाला नहीं है। जिम मूवी में, में लोग जा रहे हैं मसल्स को ग्रोथ कराने के लिए, बॉडी स्ट्रांग करने के लिए, मेरा नहीं है, ठीक, तो बॉडी स्ट्रांग करने के लिए तो वो सब पूरा काम हम लोग देखेंगे कहाँ पे हम लोग पढ़ते केवल है, हम लोग करते नहीं है, ठीक। अब देखो मसल्स की बात करेंगे, मसल्स में क्या देखना है, सबसे पहले बात करें मसल्स स्पेंडल की बात करनी है कि आखिरकार मसल्स बनते कैसे हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे क्या, जनरल स्ट्रक्चर्स ऑफ मसल्स, कि मसल्स के जनरल स्ट्रक्चर्स कैसे होते हैं। उसके बाद हम लोग क्या देखना होगा यहाँ पे मैकेनिज्म ऑफ मसल्स कंट्रक्शन, यानी जो मसल्स सिकुड़ता फैलता है, ऐसे कर रहा है या देखो यू, तो ये कर कैसे रहा है, इसके मैकेनिज्म क्या होते हैं, सबको डिटेल करूंगा अपने इस वाले क्लास में, ठीक। अब बात करते हैं हम लोग यूनिट नंबर तीन की। यूनिट तीन, ये देखो ये टू टॉपिक से मिलकर बना है। पहला है एंडोक्राइन सिस्टम एंड दूसरा थर्मोरेगुलेशन। एंडोक्राइन सिस्टम थोड़ा बड़ा है, डिटेल पढ़ना होता है, ये इससे ज्यादा आपको ना ही किसी कोर्स में ना ही किसी क्लासेस के अंतर्गत पढ़ाया जाएगा, ध्यान देना। बीएससी यानी बैचलर ऑफ साइंस सबसे बड़ी साइंस की डिग्री दे रहा है और लोग इसको हल्के में ले लेते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पढ़ना क्या है, inter generation system. Inter generation system में क्या देखना होगा, ठीक, यहाँ पे बहुत डिटेलिंग करके हमको देखना होता है कि हमारे बॉडी में ऐसे कौन-कौन से सिस्टम्स हैं जिसको हम लोग एंडोक्राइन सिस्टम बोलते हैं, वो कैसे काम करता है, उसके फंक्शंस, उसकी मार्फोलॉजी, उसके Physiology क्या है, सबको डील करना होगा। उसके बाद हमको एंडोक्राइन ग्लैंड्स की बात करनी होगी कि कौन-कौन से एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं, उन-, फिर उनको डील करने के बाद हम लोग स्पेशली कुछ ग्लैंड्स को पढ़ेंगे। पहला यहाँ पे, आ, पहले उसके पहले हमको क्या करेंगे, ग्लैंड से पढ़ने से पहले हम लोग, आ, यहाँ पे न्यूरो हाइपोफाइसिस को पढ़ना है। उसके बाद हमको थायराइड देखना होगा, हमको थायराइड के बाद क्या देखना होगा, हमको, आ, यहाँ पे पैराथायराइड की बात करना है, एड्रिनल ग्लैंड्स की बात करना है, टेस्टिस हो जाएगा, ओवरी है। उसके बाद हमारा, आ, प्लेसेंटा से कौन-कौन से ग्लैंड्स पे प्लेसेंटा में वो कैसे हार्मोन्स का सिक्रेशन करना है, कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे थाइमस की बात करेंगे एंड पिनियल बॉडी, इसको कहिए छोड़ेंगे भैया, इसको आर्केस्ट्रा बोला जाता है, आर्केस्ट्रा वाली ग्रंथि यानी मास्टर ग्लैंड्स के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद हमको यहाँ पे, आ, गास्ट्रोइंटेस्टाइनल हार्मोन्स, बहुत बेसिक चीज है, ध्यान देना, ये डाइजेशन में पढ़ाया जाता है, बट यहाँ पे देखेंगे तो काफी अच्छा वाला फील आएगा, ठीक। उसके बाद हम लोग यहाँ कंप्लीट कर लेते हैं किस वाले पार्ट को, हम लोग इस वाले पार्ट को। अब चलते हैं इस वाले पार्ट के पास। हमारे पास थर्मो रेगुलेशन बचता है। थर्मो रेगुलेशन में क्या देखेंगे, नंबर फर्स्ट यहाँ पे इंट्रोडक्शन करेंगे किसका, थर्मो रेगुलेशन का। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि थर्मो रेगुलेशन के बेसिस पे एनिमल किस किस टाइप के होते हैं, उनको डील किया जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे टेम्परेचर रिलेटेड, ध्यान देना, temperature related changes in metabolism, यानी आ, किसी भी एनिमल के अंदर जो हम टेम्परेचर को इंक्रीज एंड डिक्रीज करते हैं तो उसका मेट, उसके मेटाबॉलिज्म में क्या फर्क पड़ता है, उसके दिनचर्या में क्या फर्क पड़ता है। जैसे गर्मी होती है, ह्यूमिडिटी होती है, उमस हो रही है तेजी, जैसे मेरे कमरे में भी एसी नहीं चल रहा तो देखो और गर्मी काफ़ी लगती है, तो यहाँ पे जल्दी से एसी उसी लगवाओ आप लोग, ठीक। तो यहाँ पे क्या है कि हीटिंग बढ़ेगा, जब हीटिंग ज़्यादा हो जाएगा तो हमारी बॉडी यानी थर्मो रेगुलेशन से हमारी बॉडी क्या होगी, इसकी मेटाबॉलिक कंडीशंस क्या होगी, गड़बड़ हो जाएगी। तो गुरुजी बोलेंगे पसीना आ रहा है, पढ़ाएंगे नहीं, मन नहीं कर रहा, उमस हो रहा है, तो ये ढेर सारे कंडीशन हमारे बॉडी मिलते हैं। तो पूरा का पूरा हम लोग मेटाबॉलिज्म को पढ़ते हैं किसके अंतर्गत, एस वाले में, यानी टेम्परेचर, टेम्परेचर रिलेटेड जो हमारे मेटाबॉलिज्म में है उनको हम डिटेल करेंगे। ये हमारा यूनिट थर्ड कंप्लीट होता है। अब बात करेंगे यूनिट फोर की। यूनिट फोर आपको प्यारा सा दिख रहा होगा, यहाँ पे चार टॉपिक हमको डील करना है। नंबर फर्स्ट कार्बोहाइड्रेट, क्या करना है, नंबर फर्स्ट कार्बोहाइड्रेट, ठीक। तो कार्बोहाइड्रेट के बाद हम लोग लिपिड पढ़ेंगे, फिर प्रोटीन पढ़ेंगे, फिर यहाँ पे एंजाइम पढ़ा जाएगा, ठीक। तो सबसे पहले देख लेते हैं क्या क्या करना है। करना क्या है यहाँ पे डिटेल करना है स्टूडेंट। डिटेल में आपको करना है, सबसे पहले हम लोग देखेंगे क्या कि हमको इंट्रोडक्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट, यानी कार्बोहाइड्रेट का पूरा पूरा इंट्रोडक्शन देखना होगा। जैसे इंट्रोडक्शन निकल जाएगा फिर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हमको मोनोसेकेराइड के बारे में बात करना है। पहले इंट्रोडक्शन के बाद हम लोग क्लासिफिकेशन कर लेंगे, क्लासिफिकेशन कर लेंगे कार्बोहाइड्रेट का, फिर यहाँ पे मोनोसेकेराइड्स, फिर डाइसेकेराइड, फिर पॉलीसेकेराइड, यानी तीन लोग को क्लियर करने के बाद हम लोग चले जाएंगे किसमें, लिपिड के पास। लिपिड में हम पहले क्लासिफिकेशन लिपिड का कर लेंगे, फिर फैटी एसिड का बात कर लेंगे, फिर कॉन्जुगेटेड लिपिड की बात करेंगे, फिर ग्लाइकोलिपिड की बात कर लेंगे, फिर हमको अगले टॉपिक में देखना होगा अदर छोटे छोटे जो लिपिड होते हैं एक्स्ट्रा लिपिड, उनको बात कर लेंगे, वो पूरा हमारा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। अब बढ़ चलेंगे हम लोग प्रोटीन्स के अंतर्गत। प्रोटीन में क्या देखा जाएगा, प्रोटीन में देखा जाएगा पहले हम इंट्रोडक्शन यानी उसका परिचय कहाँ से आया, कैसे बना है, क्या हाल चाल है उसका, सब भी पापा मम्मी कैसे हैं उसको सबकी बात कर लेंगे उसमें, ठीक। अब उसके बाद बायोलॉजिकल फंक्शंस ऑफ प्रोटीन, यानी बायोलॉजिकली फंक्शंस है हमारे बॉडी में प्रोटीन कैसे हेल्प करता है, क्या कंडीशन है, सबको डील किया जाएगा। उसके बाद स्ट्रक्चर देखा जाएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ प्रोटीन्स कर लेंगे, ठीक। ये हमारे पास इतने टॉपिक निकल जाते हैं किसके, चार टॉपिक हमको पढ़ना है प्रोटीन्स के अंतर्गत। ऐसा मत समझना चार टॉपिक तो चार वीडियो मिलेगा, बहुत सारे होंगे डिटेल करेंगे तो, ठीक। अब उसके बाद हमारे बचता है एंजाइम। एंजाइम में आप देखेंगे तो इंट्रोडक्शन ऑफ एंजाइम, परिचय हालचाल, फिर यहाँ पे एक्सो एंडो एंजाइम, अंदर बाहर वाले एंजाइम कैसे काम करते हैं। फिर उसके बाद देखो एंजॉय बोला था, ठीक, इसको आप ऐसे कर लो और दूसरा हम लिख देते हैं, ठीक।
क्या है भाई, चलो देखो एंजाइम्स क्लासिफिकेशन, ठीक, एंजाइम क्लासिफिकेशन एंड नॉमेनक्लेचर। तो एंजाइम्स की क्लासिफिकेशन करेंगे एंड नॉमेनक्लेचर करेंगे। टाइपिंग में लगता है डबल टाइपिंग हो गया है, ठीक। तो क्लासिफिकेशन एंड नॉमेनक्लेचर कैसे होता है सबकी डिटेल कर लेंगे, यूनिट हमारा फोर निकल जाएगा। स्टोर में जाने के ये प्रोसेस है, प्ले स्टोर में जाएंगे, VNR Classes सर्च करेंगे, रजिस्टर करेंगे अपने मोबाइल नंबर से, ठीक, मतलब ओपन करेंगे। तीस एम बी का ये हमारा एप्लीकेशन है, कितना है ये तीस एम बी का हमारा एप्लीकेशन है। इस तीस एम बी के एप्लीकेशन के साथ आप रजिस्टर करेंगे, किसके साथ, मोबाइल नंबर, अदर डिटेल्स। आप कोर्स में जाएंगे, कोर्स में आपको सेलेक्ट, अपना कोर्स सेलेक्ट करना होगा, क्या ये वाला Physiology and Biochemistry. कोर्स करने के बाद आप इसको पे करेंगे, ये थ्री फिफ्टी से ले, आ, अभी देखो थ्री फिफ्टी का शायद होगा, पता नहीं, देखना होगा, टीम से पूछना होगा, फोर हंड्रेड तक जाता है, ठीक। ये शुरू के सौ बच्चों के लिए होता है, उसके बाद ये कोर्स अपने प्राइस पे हन-, आ, पाँच सौ पर जाएगा। एक्चुअली जो इसकी प्राइस है वो हम लोग यूपीएससी के लिए, अदर के लिए एक हज़ार रुपये रखते हैं। बस आप बीएससी वाले हैं, छोटे बच्चे हमारे हैं प्यारे प्यारे, तो इनके लिए आपको तीन सौ पचास या चार सौ देना होगा। आप चेकआउट कर सकते हैं। यदि सौ बच्चे नहीं हुए होंगे तो आपको तीन सौ पचास देना होगा, यदि सौ बच्चे हो गए होंगे तो आपको चार सौ रुपये देना होगा, ठीक। जल्दी करिएगा, hurry up hurry up hurry up, दौड़े भागो, जल्दी करो, ठीक। आप उसके बाद कोई प्रॉब्लम होता है तो आप अपने किसके चैट सेक्शन में जा सकते हो। कोई प्रॉब्लम होगा तो आप चैट सेक्शन में जा सकते हो। चैट सेक्शन में जाने के बाद आप प्रॉब्लम अच्छे से बता दीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक। क्या हो जाएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने पाँच जून से अपने क्लासेस वाले वीडियो में, फर्स्ट पेपर को हम लोग डील करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद। उससे पहले बता दूं, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दबा के जाना बटन, अगली नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, ठीक। तो बाय बाय, टेक केयर।